नमस्कार मित्रों, जैसा कि आपको पता है कि दसवीं क्लास का जो संस्कृत का पेपर है वो 22 तारीख को होगा, ठीक है। बच्चों की डिमांड पर हमने यहाँ पर एक मोस्ट प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है। इससे पहले हमने बारहवीं क्लास के बच्चों को बताया था, सारा कुछ मैटर हमने मोस्ट बताया था, उसमें हर प्रश्न को मोस्ट बताया था, जो जो उसमें प्रश्न जिस तरह के आते हैं उस आ, हमारे मैटर में से जो हमने बताया था उसमें से लगभग 70 से 80 परसेंट उनके मैटर आया था सेम, ठीक है। आप देख सकते हैं, आपके कोई बारहवीं क्लास के जो आपके दोस्त हैं उनसे आप पूछ सकते हैं, हमारे चैनल पे हमने जो मैटर डाला उसमें से आपको आया है या नहीं। तो हमने यहाँ पर दसवीं क्लास के बच्चों के लिए भी कुछ आ, सोचा है कि भाई उनके लिए भी कुछ ऐसा हम मैटर यहाँ पर बताएं जिससे कि आपका भी मैटर उसमें से आपको मिल जाए और जिससे कि आपको फ़ायदा हो जाए, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं आए। बच्चों की डिमांड थी कि सर हमें भी बताएं, हमें भी इस तरह से तैयारी करवाएं। तो आपके लिए जो भी टॉपिक कठिन लगेगा, जो भी आपके लिए कठिनतम टॉपिक है, ठीक है, जो आपको समझ में नहीं आ रहा, आप फटाफट कमेंट कर, कर, करके हमें बता देना, आपको हम उसको अच्छे से समझा देंगे बहुत सरल तरीका से। अब मैं इसमें आपको जो छोटे वाले प्रश्न आपके आते हैं एवं वाले, उसको मैं बता रहा हूं। यहां पर मैंने आपकी पूरी किताब से क्वेश्चन बनाए हैं सौ, ठीक है, यानी सौ प्रश्न मैंने आपको सेलेक्टेड किए हैं। इनको आप पढ़ लेना, इनको समझ लेना, वीडियो को बार बार सुन लेना, दो तीन बार सुन लेना, फिर आप देख लेना पेपर में आपको इनमें से मिल जाएंगे, ठीक है। ये आपको कंफर्म है, आप देख लेना, आप पेपर देखे आपको खुद को विश्वास इस बात का हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसमें सारे पार्ट बताऊंगा। आपके वैसे सिलेबस में आठ पार्ट हैं आपके। सूची पर्यावरण है, बुद्धिर्बलवती सदाह, व्यायाम सर्वदा पथ्य, शिशुलालनम, जननी तुल्य वत्सलाः, सुभाषितानि, सौहार्दम, प्रकृते शोभा और विचित्र है साक्षी। ये आठ पार्ट आपके चलते हैं। मैंने आठ पार्टों में से सेलेक्टेड क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने रखे हैं। चलिए मैं एक एक को समझाते हुए आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो यहाँ देखिए, मोस्ट महत्वपूर्ण आपके जो प्रश्न हैं उनकी सीरीज हमारी एक है। पहला प्रश्न देखते हैं। सबसे पहले आपको मैं समझाता चलूंगा, क्योंकि कई बार क्या है इसका अर्थ समझ में नहीं आता है, तो इसलिए हमारी प्रश्न समझ में नहीं आता है तो वहाँ गलती कर देते हैं। पहला प्रश्न है, सूची पर्यावरणम पाठस्य लेखक है क्या? कह रहे हैं कि सूची पर्यावरणम जो हमारा पाठ है, पहला पाठ, उसका लेखक कौन है, ठीक है। ऐसे प्रश्न भी आपको मिल सकते हैं एक दो। तो इसका आंसर हो जाएगा कवि हरिदत्त शर्मा। कवि हरिदत्त शर्मा के द्वारा हमारा पहला पाठ लिखा गया है। हरिदत्त शर्मा ने एक रचना लिखी है, उनका रचना संग्रह का नाम है लसलतिका। उसी लसलतिका से यह संकलित है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर हर प्रश्न को जहां जहां आवश्यकता होगी उसकी मैं व्याख्या भी करूंगा। अगला सवाल देखते हैं। आप क्या सुनोगे तो जल्दी याद रहेगा, मैं इसकी पीडीएफ भी आपको डाल दूंगा, ठीक है। लेकिन आप हमारे चैनल से फटाफट जुड़ जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे जो भी मैटर मिलेगा वो इसी चैनल पे मिलेगा आपको। पूरा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रहेगा वो इस पे हम बता देंगे, और जो हम बताएंगे उसमें से 80 परसेंट के आसपास आपको जरूर मिल जाएगा। ज़्यादा भी मिल सकता है लेकिन इतना तो मिल ही जाएगा। अगला सवाल है, कवि हरिदत्त शर्मा ने है रचित काव्य से किन नाम। कवि हरिदत्त शर्मा द्वारा रचित महाकाव्य जो है इसका मतलब हो गया कवि हरिदत्त शर्मणा यानी हरिदत्त शर्मा के द्वारा रचित काव्य का नाम क्या है, यानी इनके द्वारा जो रचित काव्य है उसका क्या नाम है? उसका नाम है, उत्तर है लसल्लतिका। क्या नाम है? लसल्लतिका। इस तरह भी प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए, अनिशम महानगर मध्ये किम प्रचलति। अनिशम यानी लगातार, महानगर में जो महानगर है, ठीक है, बड़े बड़े नगर होते हैं जैसे कि मुंबई है, दिल्ली है, ऐसे महानगरों में किम प्रचलति यानी कि क्या चलता है, क्या चलता है महानगरों के बीच में, महानगरों के मध्य में क्या चलता है, ऐसा यहां पर कहा जा रहा है। उत्तर हो जाएगा कालाय सचक्रम, यानी कि महानगरों के मध्य में प्रदूषण रूपी लौह चक्र दिन रात चलता हुआ रहता है, दिन रात चलता है। तो यहां उत्तर में लिखना होगा कालाय सचक्रम यानी लोहे का चक्र, कालाय सचक्रम। इसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा, लौह चक्र जो है वो दिन रात चलता हुआ रहता है, ऐसा यहां पर आपको बताया जाता है। अगला सवाल है हमारा, कुत्सित वस्तु मिश्रितम किमस्ति। कह रहे हैं कि कुत्सित वस्तु मिश्रित क्या है, यानी कि प्रदूषित वस्तुओं से मिश्रित किमस्ति यानी कि क्या है, प्रदूषित वस्तुओं से मिश्रित क्या है, ऐसा यह सवाल है। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा भक्ष्यम। भक्षयम। भक्षयम का मतलब होता है खाद्य पदार्थ, जो भक्षणीय होता है, जो खाने योग्य होता है, वो खाद्य पदार्थ कैसा है? प्रदूषित वस्तुओं से मिश्रित है, प्रदूषित वस्तुओं से मिश्रित है, इसका मतलब हो जाता है। क्लियर है? आगे चलिए, अगला सवाल है पांच नंबर पे, किम शुचि ही स्यात्। कह रहे हैं कि क्या शुचि यानी पवित्र होना चाहिए, क्या पवित्र होना चाहिए या क्या शुद्ध होना चाहिए? उत्तर हो जाएगा पर्यावरणम, क्योंकि पाठ का नाम ही शुचि पर्यावरणम है। शुचि पर्यावरणम, शुचि का मतलब पवित्र होता है या शुद्ध होता है, तो हमारा जो पर्यावरण है वो पवित्र या शुद्ध होना चाहिए। अगला सवाल, अगला सवाल है शत शकटीयानम कीदृशम धूमम मुंचति। कह रहे हैं कि जो शत शकटीयान है अर्थात सैकड़ों जो मोटर गाड़ियां हैं वो सैकड़ों मोटर गाड़ियां किस तरह से धुएं को त्यागती हैं, धुआं को छोड़ती हैं। मुंचती यानी त्यागना होता है या छोड़ना होता है, यानी कि जो सैकड़ों मोटर गाड़ियां चलती हैं वो कीदृशम यानी कैसे धूमम मुंचती धुएं को छोड़ती हैं। तो उत्तर हो जाएगा कज्जल मलिनम।
कज्जल मलिनम का मतलब क्या होता है? कज्जल मलिनम का मतलब होता है काजल जैसा मलिन। मलिन का मतलब होता है काला, मलिन यानी काला, यानी कि काजल के समान मलिन या काजल के जैसा काला। इस तरह का धुआं हो जाता है। सैकड़ों मोटर गाड़ियां चलती हैं तो चारों तरफ धुआं ही धुआं हो जाता है। ठीक है, तो महानगरों के बीच में, महानगरों में सैकड़ों मोटर गाड़ियां चलती रहती हैं, उनसे निकलने वाला धुआं इतना खतरनाक होता है कि चारों तरफ काला ही काला हो जाता है। ठीक है, ऐसे आगे चलिए। अगला सवाल है ध्वानम वितरंती का संधावती, यानी ध्वानम का मतलब होता है ध्वनि या आवाज या कोलाहल। कह रहे हैं कि कोलाहल को करती हुई, कोलाहल करती हुई का संधावती कौन दौड़ती है? कोलाहल करती हुई कौन दौड़ती है? ध्वानम यानी कोलाहल, और वितरंती का मतलब देती हुई या ध्वनि को करती हुई, आवाज करती हुई, कोलाहल करती हुई कौन दौड़ती है? तो उत्तर हो जाएगा वाष्पयानमाला। वाष्पयानमाला का मतलब रेलगाड़ी, क्योंकि पंक्ति, रेलगाड़ियों की जो पंक्ति होती है उसको कहते हैं वाष्पयानमाला। क्या कहते हैं? वाष्पयानमाला। ठीक है, आगे चलिए। अगला सवाल है का रसालम मिलिता, कौन रसालम यानी आम, कौन आम से मिल गई, आम से कौन मिल गई, ऐसा यहाँ मतलब है। ठीक है, आपने इसमें पढ़ा होगा, जैसे लिखा रहता है हरित तरुणाम ललित लतानाम माला रमणीया कुसुमावली समेर चालिता स्यान में वर्णीया नवमालिका रसालम मिलिता रुचिरम संगमनम। ठीक है, तो यहाँ पर रसालम यानी आम से कौन मिल गई, तो उत्तर हो जाएगा नवमालिका। नवमालिका यानी कि आम्र मंजरी होता है, जो आम्र मंजरी होती है जिसमें, जिसको हम कहते हैं जो उसके फूल आते हैं, ठीक है, उसको कहते हैं मोहर या मंजरी। ठीक है, तो यहाँ कह सकते हैं कि आम्र मंजरी आम के साथ में मिल गई, जो आम मंजरी है वो आम के साथ मिल गई, अर्थात उनका मिलन बहुत ही सुंदर हो गया है, उनका मिलन हो गया है आपस में, ऐसा यह मतलब है। ठीक, आगे अगला सवाल, अगला सवाल है हमारा बुद्धिर बलवती सदा, ये हमारा दूसरा पाठ है बच्चों। बुद्धिर बलवती सदा इति पाठ है कुतः संगृहीतोस्ति। बुद्धि बलवती सदा जो हमारा पाठ है ये कहाँ से लिया गया है, कहाँ से संग्रहित है? उत्तर हो जाएगा शुक सुख सप्तति ही कथा ग्रंथात। एक सुख सप्तति कथा ग्रंथ चलता है, उसी सुख संपत्ति नामक जो कथा ग्रंथ है उसी से लिया गया है। ये आपको ध्यान में रखना है। कौन सा है आपका ग्रंथ, कौन सी कथा है इसमें कथा ग्रंथ? शुक सप्तति, सुख सप्तति कथा ग्रंथ है। उस सुख सप्तति कथा ग्रंथ से ही आपका यह पाठ लिया गया है। इनको याद जरूर कर लेना क्योंकि इस तरह का सवाल जरूर बनता है। आगे चलिए, अगला हमारा सवाल है, देखिए यहाँ पर दस नंबर के सवाल की हम बात कर रहे हैं। बुद्धिर बलवती सदा जो हमारा पाठ है उसी से रिलेटेड हमारा प्रश्न है। प्रश्न दस नंबर पे है, बुद्धिमती कुत्र व्याघ्रम ददर्श। बहुत बढ़िया प्रश्न है। कह रहे हैं कि जो बुद्धिमती थी, जो स्त्री थी इसमें कहानी में, बुद्धिमती कहाँ पर व्याघ्र को देखती है या बुद्धिमती ने कहाँ व्याघ्र को देखा? कहाँ देखा बताइए, कहानी याद होगी तो पता होगा। बुद्धिमती ने व्याघ्र को कहाँ देखा? तो इसने व्याघ्र को देखा गहन जंगल में। तो गहन कानने यानी कि घने जंगल के अंदर जब वह जा रही थी तो सामने से उसने किसको देखा? व्याघ्र को देखा। आपने कहानी तो पढ़ी होगी, मार्गे गहन कानने सा एकम व्याघ्रम ददर्श। ठीक है, उसने उस गहन कानन में यानी कि जंगल में एक व्याघ्र को देखा। अगला सवाल, सर्वकार्येषु सर्वदा का बलवती। कह रहे हैं कि सभी कार्यों में सर्वदा कौन बलवत, बलवती होती है, कौन बलवान मानी जाती है? उत्तर हो जाएगा बुद्धि ही, यानी कि बुद्धि जो है वो सभी कामों में हमेशा बलवती मानी जाती है। तभी तो कहते हैं कि बुद्धिर्यस्य बलम तस्य, जिसके पास बुद्धि है उसी के पास बल है। ठीक ऐसे। अगला सवाल, लोके महतो भयात कह मुच्यते। लोक, लोके यानी संसार में महान भय से कौन मुक्त करता है, कौन करता है? उत्तर हो जाएगा बुद्धिमान, यानी जो बुद्धिमान होता है वो लोक यानी संसार में महान भय से मुक्त हो जाता है, उससे छूट जाता है, ऐसा यहाँ मतलब है। आगे चलिए, अगला सवाल है, व्याघ्र से उपहासम कह करोति। जो व्याघ्र है उसका उपहास कौन करता है? व्याघ्र का उपहास कौन करता है? आपको कहानी याद होगी। उत्तर हो जाएगा जम्बूक है। जम्बूक यानी होता है शियार या गीदड़ होता है।
तो जैसे ही व्याघ्र डर के चला जाता है, भागता हुआ जा रहा होता है, तो उसको रास्ते में जम्बुक मिल जाता है। जम्बुक यानी सियार या श्रृगाल होता है। तब वो उसका उपहास करता है, हंसता हुआ कहता है, अरे क्यों मूर्ख बनते हो, जंगल में कोई भी व्याघ्र मारी आज तक तो नहीं आई, आपने कभी शास्त्रों में भी ऐसा नहीं सुना होगा, तो आप एक मनुष्य से डर करके इस तरह भाग रहे हो। इस तरह उसका उपवास करते हुए उसको कुछ बताते हैं। ठीक है, तो ये किसकी कहानी है पूरी की पूरी बताने की, ये है आपकी शियार की, श्रृगाल की। आगे चलिए, राजपुत्र से किन नाम आसीत, जो राजपुत्र था उसका क्या नाम था? उत्तर हो जाएगा राज सिंह है, उसका नाम था राज सिंह। जब इस कहानी को आपने पढ़ा होगा तो स्टार्टिंग में लिखा मिलेगा, अस्ति देउलाख्यो ग्राम है तत्र राज सिंह नाम राजपुत्र वसति स्म है, एकदा केनापि आवश्यक कार्येण तस्य भार्या बुद्धिमत बुद्धिमती पुत्र द्वयोपेताः पितुगृहं प्रतिचलिता। इस तरह से कहानी आपने पढ़ी होगी। तो यहाँ पर राज सिंह नाम का कौन था भाई? वहां पर राजपुत्र रहता था। उत्तर हो जाएगा राज सिंह है। आगे चलिए, आगे है राज सिंह है नाम राजपुत्र है, कुत्र वसति स्म, कहाँ रहता था? उत्तर हो जाएगा देउलाख्ये ग्रामे। तो देउलाख्ये ग्रामे आपको नाम याद रखना होगा, देउल नामक ग्राम में रहता था। ठीक ऐसे। अगला सवाल, अगला सवाल है केन दुष्करमपि कार्यम सरलम भवति। कह रहे हैं कि किससे दुष्कर यानी कठिन काम भी सरल हो जाता है, यानी किससे दुष्कर कार्य भी सरल हो जाता है। उत्तर हो जाएगा बुद्धि बलेन, यानी बुद्धि के बल से कठिन से कठिन काम भी सरल हो जाता है। जैसा कि अभी बुद्धिर बलवती सदा पाठ में आपने देखा, यहाँ पर एक जो स्त्री होती है वो किस प्रकार एक शेर या व्याघ्र को भगा देती है अपनी बुद्धि बल पर। ऐसे आगे चलिए, अगला सवाल है भामिनी कया व्याघ्रस्य भयात विमुक्ता जाता, यानी कि जो भामिनी थी, यानी भामिनी का अर्थ होता है यहाँ पर बच्चों सुंदर स्त्री, भामिनी यानी होता है सुंदर स्त्री, रूपवती स्त्री। तो जो भामिनी थी वो किससे व्याघ्र, व्याघ्र किस कारण से या किसकी वजह से व्याघ्र के भय से विमुक्त हो गई, यानी किससे व्याघ्र के डर से विमुक्त हो गई। तो उत्तर हो जाएगा निज बुद्धया, अपनी बुद्धि के बल से व्याघ्र के डर से विमुक्त हो गई। कौन? भामिनी। तो वो स्त्री केवल अपनी बुद्धि बल से बच गई उससे, ठीक है, उसके डर से मुक्त हो गई केवल बुद्धि बल से। ऐसे आगे चलिए, व्याघ्र है निज गले कम बद्ध्वा काननम ययौ, यानी कि जो व्याघ्र था वो अपने गले में किसको बांध करके जंगल की तरफ चला। व्याघ्र ने अपने गले में किसको बांधा? तो यह उत्तर हो जाएगा श्रगालम, यानी अपने गले में श्रगाल को बांधा उसने और कहा कि चलिए मैं लेके चलता हूं। उसने कहा कि एक शर्त है, तुम्हें मेरे मतलब गर्दन के साथ में बंधना होगा, यानी अपन दोनों रस्सी से अपनी अपनी गर्दन को बांध लेते हैं जिससे अपन एक साथ चलेंगे। ऐसे वो अपने गले में बांध करके उसको और जंगल की तरफ जा रहा है, श्रगाल को लेके जा रहा है बांध करके, चल चल बताऊं तेरे को व्याघ्र मारी जंगल में। ऐसे इस तरह से आपको ध्यान रखने हैं। इनको आप एक एक बार भी सुन लोगे तो आपको जरूर से याद हो जाएंगे, फिर कभी नहीं भूलोगे। आगे चलिए, अगला सवाल है 19 नंबर पे, व्यायाम है सर्वदा पथ्य पाठस्य लेखके के। ठीक है, ये हमारा तीसरा पाठ है बच्चों। तो ये कह रहे हैं कि व्यायाम सर्वदा पथ्य, जो व्यायाम होता है वो हमेशा ही लाभकारी होता है। ये पाठ बताइए कौन सा है, आपने पढ़ा होगा, ये है आपका तृतीय पाठ। ठीक, यानी व्यायाम हमेशा लाभदायक होता है, ये आपका पाठ है। इस पाठ का लेखक है आचार्य सुश्रुत। कौन है? आचार्य सुश्रुत, याद रखना है। अगला सवाल है, व्यायाम है सर्वदा पथ्य पाठः कुतः उद्धृतः। व्यायाम है सर्वदा पथ्य पाठ कहाँ से उद्धृत है, यानी कि कहाँ से लिया गया है। तो इसमें उत्तर हो जाएगा आपका सुश्रुत संहिता इति ग्रंथात, यानी कि सुश्रुत संहिता जो ग्रंथ है उससे यह पाठ लिया गया है। तो आपको एक एक प्रश्न को ढंग से समझना होगा, सुनना होगा, एक बार अच्छे से सुन लेना आप, ठीक है। एक वीडियो में मैं 50 प्रश्न बनाऊंगा, फिर दूसरे वीडियो में 50 बनाऊंगा, तो दो वीडियोज के अंदर मैं आपके टोटल जो किताब है आपकी उसमें सारे प्रश्नों को बता दूंगा मैं। 100 प्रश्न, टोटल 100 प्रश्न है, ज़्यादा नहीं है। 100 प्रश्न को आप सुन लोगे एक डेढ़ घंटे में, आराम से क्लियर कर लोगे, आपका गलत नहीं होगा। तो उत्तर हो जाएगा सुश्रुत संहिता इति ग्रंथात। अगला सवाल देखते हैं, परमम आरोग्यम कस्मात् उपजायते। कह रहे हैं कि परम आरोग्य किससे उत्पन्न होता है या किससे होता है, तो उत्तर होगा व्यायामात, यानी कि परम आरोग्य व्यायाम से होता है भैया। जो व्यायाम करता है वो कभी परेशान नहीं होता है, दुखी नहीं होता है, यानी कि उसको कोई बीमारी नहीं सताएगी। जब बीमारी नहीं होगी तो बताइए दुखी परेशान नहीं होगा, सिंपल सी बात है। इसीलिए कहा गया है कि परम आरोग्य को प्राप्त वही होता है जो व्यायाम करता है, इसलिए व्यायाम करना चाहिए। यही पाठ का नाम है व्यायाम है सर्वदा पथ्य, यानी व्यायाम हमेशा लाभदायक होता है, यही बात इसमें बताई गई है।
आगे चलते हैं। आगे है सदा के है पथ्य है, कह रहे हैं कि हमेशा क्या लाभदायक है, उत्तर होगा व्यायाम है। ऐसे छोटे छोटे सवाल भी बन जाते हैं, ठीक है। तो सदा क्या पथ्य है, उत्तर होगा व्यायाम है, सदा व्यायाम है पथ्य। ये एवं के सवाल हैं सबके सब, मैंने इनको एक लाइन के सवाल बना दिए हैं जिससे कि आपको दिक्कत नहीं आए, फटाफट जल्दी से आप याद कर सको। एवं में कैसे भी पूछ लो आप गलत नहीं करोगे। आगे देखिए, अगला सवाल है हमारा, व्यायामस्विन्न गात्रस्य समीपम के न उपसर्पन्ति। बहुत ही सुंदर बात यहाँ पर कही है। अब देखो क्या कहा गया है, एक बार इसको समझते हैं। कह रहे हैं कि व्यायामस्विन्न गात्रस्य, जो ऐसा गात्र या शरीर जिसके पसीना इत्यादि आते हैं, मेहनत से पसीने निकलते हैं, उसके समीप में के न उपसर्पंती, कौन नहीं आते हैं या कौन नहीं आती हैं, उत्तर हो जाएगा व्याधयः, यानी कि बीमारियां नहीं आती हैं, उसके पास में बीमारियां भटकेंगी नहीं, ये निश्चित मान लेना। यानी कि व्यायाम स्विन्न गात्र से, व्यायाम करने से उत्पन्न पसीने से लथपथ जो शरीर वाले व्यक्ति हैं, यानी कि जिनके शरीर से मेहनत का पसीना निकलता है, उनके समीप में क्या नहीं आती हैं, व्याधयः, यानी बीमारियां नहीं आती हैं, रोग नहीं आते हैं, ऐसा इसको समझना है। क्लियर? आगे चलिए। आगे है कीदृशम कर्म व्यायाम संगीतम कथ्यते, यानी कैसा कर्म व्यायाम संगीतम कथ्यते, यानी व्यायाम कहलाता है, किस तरह का कर्म व्यायाम कहलाता है, तो उत्तर हो जाएगा यहाँ लिखा हुआ है शरीरायास जननम कर्म। ठीक है, मतलब क्या हुआ इसका बताइए फटाफट, आप सोचिए। इसका मतलब हो जाएगा शरीरायास जननम कर्म, यानी कि शारीरिक परिश्रम से उत्पन्न जो कर्म है, ठीक, यानी शारीरिक परिश्रम से उत्पन्न जो कर्म है उसी को कहते हैं क्या, क्या कहते हैं उसको, व्यायाम, उसी को व्यायाम कहा जाता है। तो यही तो पूछा जा रहा है यहाँ पर, व्यायाम किसको कहेंगे। पहला श्लोक चलता है शरीरायासजनम कर्म व्यायाम संगीतम तत्कृत्वा तु सुखम देहम विमृद्नीयात् समन्ततः। इस तरह से आपने पाठ में देखा होगा। ठीक है, आगे चलिए। अगला है जरा कस्य सकाशम सहसा न समधिरोहति। ठीक है, मतलब कह रहे हैं कि जरा यानी बुढ़ापा, जो बुढ़ापा है वो किसके समीप में सहसा नहीं आता है, यानी किसके समीप में नहीं आता है सहसा, अचानक किसके समीप में नहीं आता है। समधिरोप रोहति का मतलब घेर लेता है मान लो, या उसके ऊपर आरूढ़ हो जाना। ठीक है, तो इसका मतलब है कि जो बुढ़ापा है वो किसके समीप में अचानक नहीं आता है या किस पर नहीं आता है, तो उत्तर हो जाएगा व्यायामाभिरतस्य सकाशम, यानी जो व्यायामाभिरतस्य, जो व्यायाम से रत होता है, व्यायाम में लगा होता है, जो व्यायाम करने वाला होता है, उसमें कभी भी अचानक बुढ़ापा नहीं आता है। इसका मतलब ये है। क्लियर? आगे चलिए, अगला सवाल है, कस्य विरुद्धम अपि भोजनम परिपच्यते, यानी किसका विरुद्ध भोजन भी पक जाता है, अर्थात पच जाता है, यानी चाहे कैसा भी भोजन कर लो आप, सब पच जाता है। किसका? नित्यम व्यायामम कुर्वत है, जो नित्य व्यायाम करता है। इसका उत्तर होगा नित्यम व्यायाम कुर्वत है, यानी जो नित्य व्यायाम करता है उस व्यक्ति का विरुद्ध भोजन भी पच जाता है। कैसा भी भोजन कर लो, चाहे तला हुआ, गला हुआ, ठीक है, गरिष्ठ भोजन है, कैसा भी है वो भी पच जाएगा यदि वो नित्य रूप से व्यायाम करता है तो। ठीक, आगे अगला है, कियता बलेन व्यायाम है कर्तव्य है। कह रहे हैं कि कितने बल से व्यायाम करना चाहिए। बहुत बढ़िया सवाल है, आपको सवाल का मतलब भी समझ में आना चाहिए तभी आप उत्तर कर सकते हो। तो इसका मतलब है अर्ध बलेन, यानी आधे बल से अपने को व्यायाम करना चाहिए। आप में जितनी ताकत है उसके आधे बल से व्यायाम करो। आप पूरे बल से करोगे तो आपके शरीर में थकान हो जाएगी, आपको फायदे से ज़्यादा नुकसान होगा। इसलिए आधी ताकत के बराबर का आपको व्यायाम करना है, ऐसे इसका मतलब है। आगे चलिए, अगला सवाल है हमारा, देखिए यहाँ 28 नंबर का सवाल है, परमम आरोग्यम कस्मात् उपजायते है। परमम आरोग्य किससे उत्पन्न होता है भाई? परम आरोग्य किससे मिलता है? उत्तर हो जाएगा व्यायामात, यानी व्यायाम से परम आरोग्य की प्राप्ति होती है, इसलिए व्यायाम जरूर करना चाहिए। समय निकाल करके 10 5 20 मिनट तो व्यायाम निश्चित रूप से करना चाहिए। आगे चलिए, अगला सवाल है, सर्पाहा कम ने उपसर्पंती। ठीक, मतलब क्या हुआ? यानी कि जो सर्प हैं वो कम, यानी किसको न उपसर्पंती, यानी किसके समीप में नहीं आते हैं या किसको नहीं सताते हैं, उस किसके पास में नहीं आते हैं? उत्तर होगा वैनतेयः, अर्थात गरुड़ के पास में नहीं आते हैं। समझ गए बात को? यानी गरुड़ के पास में नहीं आते हैं। इस तरह से, इसी तरह जो व्यायाम करता है उसके पास में रोग नहीं आते हैं, ऐसा मतलब है। आगे चलिए, अगला पाठ है हमारा शिशु लालनम इति पाठस्य रचयिता के। देखो कह रहे हैं कि जो शिशु लालनम हमारा पाठ चलता है बच्चों, आपने देखा होगा, पाठ को पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो अब पढ़ लेना। हमारा ये कौन सा पाठ है बताइए, आपने देखा होगा तो बताइए, चौथा पाठ है शिशु लालनम जो पाठ है उसका रचयिता कौन है ये आपको बताना है। इसका रचयिता होगा दिंगनाग। बहुत ही मोस्ट प्रश्न है, अच्छे से याद कर लेना। शिशु लालनम पाठ का रचयिता है दिंगनाग।
शिशु लालनम का मतलब होता है शिशु का दुलार। अब इन्होंने एक संस्कृत में नाटक लिखा है कुंदमाला, ठीक, उसी कुंदमाला में पंचम अंक से यह लिया गया है, यानी कुंदमाला के अंदर पंचम जो अंक है उसी पंचम अंक से इसको संपादित किया गया है ऐसे। और नाटक के जो नाटककार हैं, लेखक हैं, वो दिंगनाग है। इसमें आपके मुख्य रूप से राम अपने दोनों पुत्र कुश और लव को सिंहासन पर बैठाना चाहते हैं, किंतु वो दोनों ही शालीनतापूर्वक मना करते हैं, ठीक है। उसके बाद में राम जी उन दोनों को गोद में बैठा लेते हैं। इस पाठ में शिशु स्नेह का बहुत ही मनोरम ढंग से वर्णन किया गया है, इसीलिए पाठ का नाम है शिशु लालनम, यानी शिशु का दुलार। ठीक, आगे चलिए। अगला है कुश लवहु कम उपसृत्य प्रणमत है। कितना बढ़िया सवाल है। कह रहे हैं कि कुश और लव किसको सरक करके प्रणाम करते हैं, यानी समीप में जाकर के प्रणाम करते हैं। उत्तर होगा रामम, यानी जैसे वो राम जी को देखते हैं तो उसके बाद में वो दोनों समीप में सरक करके और प्रणाम करते हैं। कुश लवहु आपने नाटक में देखा होगा, लिखा है रामस्य समीपम उपसृत्य प्रणम्य च अति कुशलम महाराजस्य, इस तरह से वो कहते हैं। राम कहते हैं युष्म दर्शनात् कुशलमिव भवतो हो किम वयमत्र कुशल प्रश्नस्य भाजनम एव। इस तरीका से बातचीत होती है वहां पर। तो कुल मिला के कुश लव जो है किसके पास सरक करके या समीप में जाकर के प्रणाम करते हैं, उत्तर होगा रामम। ठीक है, आगे चलिए। अगला सवाल है तपोवनवासिनाः कुशस्य मातरम केन नामनाः आवहयन्ति। कह रहे हैं कि तपोवनवासी कुश की माता को किस नाम से बुलाते, क्या नाम लेते थे कुश की माँ को? उत्तर हो जाएगा देवी, यानी उस जो कुश की माता थी तपोवन में जितने भी लोग रहते थे उनको देवी के नाम से पुकारते थे, देवी कहते थे सब। अगला सवाल है हमारा, भगवान वाल्मीकि ही कुशलवयो मातरम केन नामना आवयति। कहने का मतलब है कि भगवान वाल्मीकि कुश लव की माता को किस नाम से बुलाते भाई, वो क्या कहते थे? वधु, यानी वाल्मीकि सीता जी को वधु नाम से बुलाते थे। क्या नाम लेते थे? वधु। और जबकि वनवास में जितने भी लोग रहते तपोवनवासी, वो कहते थे देवी। समझ गए इस तरह से। अगला सवाल है, केन संबंधेन वाल्मीकि ही लवकुशयो गुरुः, यानी किस संबंध से वाल्मीकि लव कुश के गुरु थे? उत्तर हो जाएगा उपनयनोपदेशेन, यानी उपनयनोपदेशेन, उपनयन या यज्ञोपवीत, उपनयन संस्कार के वजह से, उपनयन संस्कार उन्होंने किया था, इसीलिए वो लव कुश के गुरु थे। ऐसा यहां आपको याद रखना है।
अगला सवाल है, कुश लवयो वंशस्य कर्ता क्या है? कुश और लव के वंश के कर्ता कौन है? भगवान सूर्य है। ये भी प्रश्न मोस्ट है। कुश लवयो वंशस्य कर्ता, कुश और लव के वंश के कर्ता भगवान सूर्य को माना जाता है। अगला सवाल है, रामस्य कृते कयो स्पर्श है हृदयग्राही आसीत। राम के लिए किनका स्पर्श हृदयग्राही था? राम के लिए किनका स्पर्श हृदयग्राही था? उत्तर हो जाएगा लव कुशयो। भगवान राम ने जैसे ही लव कुश को छुआ, स्पर्श किया, तो बहुत ही उनको अच्छा लगा, ऐसा लगा जैसे हृदयग्राही हो। तभी तो कहा है कि किसका स्पर्श राम को हृदयग्राही लगा? उत्तर हो जाएगा लव कुशयो, यानी लव और कुश का स्पर्श उनको हृदयग्राही लगा, ऐसा यहाँ समझना है। अगला है हमारा यहाँ पर सैंतीस नंबर का सवाल। देखिए सवाल को समझते हैं। लव कुशयो गुरुः किन्नाम कथयति, यानी लव कुशयो गुरुः, यानी लव कुश के गुरु किन नाम कथयति, किस नाम से कहते थे, यानी क्या नाम था, ऐसे मान लो यहाँ पर, ठीक है। तो भगवान वाल्मीकि ही इनके जो गुरु थे उनके गुरु का नाम भगवान वाल्मीकि था। ऐसे मानो लव कुशयो गुरु किन नाम आसीत, इस तरह से आप प्रश्न को समझो तो उत्तर लिखना होगा भगवान वाल्मीकि ही। वाल्मीकि जो थे वो लव कुश के गुरु थे, ठीक है, ऐसे। अगला सवाल है हमारा, शिशु लालनम इति पाठ है कुतः संकलित है, यानी शिशु लालनम पाठ कहाँ से संकलित है, समझ गए। उत्तर हो जाएगा दिंगनाग विरचितस्य कुंदमाला इति नाटकस्य पंचमंकात, यानी कि कुंदमाला नाटक के पांचवें अंक से संकलित है। पहले ही बता दिया कि कुंदमाला नाटक जो है वो दिंगनाग द्वारा विरचित है, ठीक है, इसमें पांचवें अंक से ये लिया गया है, ऐसे आपको लिखना होगा। अगला सवाल है, लवकुशयो पितुर्नाम निरनुक्रोश इति कह कथयति। लवकुश के पिता को, पिता का नाम निरनुक्रोश कौन कहती है, यानी किसने कहा, कौन कहता है ऐसा। निरनु निरनुक्रोश का मतलब होता है यहाँ पर निर्दयी, ठीक है। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा लवकुशयो पितुर्नाम निरनुक्रोशः इति तयो माता कथयति, यानी उनकी माता ऐसा कहती है। क्या कहती है? निर, निर्दयी, निर्दयी, इस तरीका से वो कहती हैं निरनुक्रोश है। समझ गए। आगे चलिए, रामस्य प्रवासः कीदृश आसीत, राम का प्रवास कैसा था, ठीक है, जो प्रवास था उनका वो अति दीर्घ है और दारुणश्च, यानी बहुत ही कठोर, भयंकर और बहुत लंबा था।
जब सीता जी अलग हो जाती हैं, उनको वनवास के लिए भेज दिया जाता है, ठीक है, तब उनकी जो स्थिति होती है वो बहुत ख़राब स्थिति हो जाती है। तो इस तरह से उत्तर लिखना होगा, अति दीर्घ दारुणश्च। अगला सवाल है हमारा, जननी तुल्य वत्सला इति पाठ है कुतः गृहीतः। देखो बहुत ही बढ़िया पाठ है आपका, और ये पाठ है शायद पांचवा है पाठ से, आपको ध्यान होगा, पांचवा पाठ है आपका जननी तुल्य वत्सला। कौन सा पाठ है? जननी तुल्य वत्सला। कह रहे हैं कि इस ये ये पाठ जो है वो कहाँ से ग्रहण किया गया है? उत्तर हो जाएगा महाभारत से वन पर्वत, महाभारत के वन पर्व से लिया गया है आपका पांचवा पाठ। तो ध्यान में रखना है, अर्थ हो जाएगा माता का समान वात्सल्य, ठीक है, माता का समान वात्सल्य। तो ये हमारा जो पाठ है, ये पाठ महर्षि वेदव्यास द्वारा विरचित महाभारत के वन पर्व से लिया गया है। तो इसी तरह लिखना होगा महाभारत से वन पर्वत। आगे चलिए, अगला है वृषभ है कुत्र पपात, यानी जो वृषभ था या वृषभ यानी होता बैल कहाँ गिरा, ये भी मोस्ट प्रश्न है आपका। जो बैल था, इसमें बैल की कहानी होती है, तो आप आपने पढ़ी होगी, ध्यान होगा आपको। बैल जो होता है वो कहाँ पर गिर गया? खेत, खेत यानी खेत में, उसको कहते हैं क्षेत्र में, यानी क्षेत्री, क्षेत्र का मतलब होता है खेत, यानी खेत के अंदर गिर गया बेचारा, कमजोर था, परेशान था, हल जोत रहे थे, तो वो गिर जाता है खेत में, ठीक है। आपने कहानी पढ़ी होगी ना, जैसे कश्चित कृषकाः बलिवर्दाभ्याम क्षेत्र कर्षणम कुर्वन्नासीत, ऐसे वो खेत जोत रहा था, एक जो बैल था वो कमजोर था बेचारा, दुर्बल था, तो वो क्या होता है, चलता चलता गिर जाता है खेत में। बार बार प्रयास किया जाता है लेकिन फिर भी वो नहीं उठ पाता है। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा क्षेत्रे, यानी खेत में गिर गया। अगला, दुर्बले सुते कस्याः अधिकाः कृपा भवति, दुर्बल पुत्र पर ज्यादा कृपा किसकी होती है? उत्तर हो जाएगा मातुहु, यानी माता की जो सबसे ज्यादा कृपा होती है वो अपने दुर्बल पुत्र पर होती है, ऐसा यहाँ मतलब है। अगला सवाल है, माता सुरभि ही किमर्थम अश्रुणी मुंचति स्म, माता सुरभि क्यों अपनी आंख आंखों से अश्रु छोड़ती हैं या क्यों अश्रु बहा रही थी, ऐसे समझ लो। माता सुरभि क्यों अश्रु बहा रही थी, तो उत्तर हो जाएगा माता सुरभि भूमौ पतिते स्वपुत्रं दृष्ट्वा अश्रुणी विमुंचति स्म या मुंचति स्म।
माता सुरभि भूमि पर गिरे हुए अपने पुत्र को देख करके आंसू बहा रही थी, ऐसे उत्तर होगा। तो आपको संस्कृत में लिखना होगा भूमौ पतिते स्वपुत्रम दृष्ट्वा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, अच्छे से देख सकते हो, याद कर सकते हो। अगला सवाल है, इंद्र है दुर्बल वृषभस्य कष्टानि अपाकर्तुम किम कृतवान। इंद्र दुर्बल बैल के कष्टों को दूर करने के लिए क्या करता है या उसने क्या किया? उत्तर हो जाएगा वृष्टिम, यानी उसने वृष्टि कर दी, वर्षात कर दी। उसके कष्टों को दूर करने के लिए इंद्र ने बरसात कर दी। ऐसा यहाँ आपको ध्यान रखना होगा। अगला सवाल है हमारा, देखिए इसमें एक दो सवाल और पढ़ेंगे हम, क्योंकि इस वीडियो में केवल पचास ही प्रश्न मैं लूंगा, ज़्यादा लेंगे थोड़ा वीडियो बड़ा होता है तो दिक्कत आती है उसमें। जननी कीदृशी भवती, कह रहे हैं कि जननी कैसी होती है। उत्तर में लिखना होगा सर्वेष्वपत्येषु तुल्य वत्सला, अपने सभी पुत्रों के लिए तुल्य होती हैं, यानी तुल्य वात्सल्य वाली होती हैं। माता का समान वात्सल्य होता है। इस तरह से लिखा है कि सर्वेष्वपत्येषु तुल्य वत्सला होती हैं, सभी पुत्रों पर तुल्य वत्सल रखने वाली होती हैं। ठीक है, इस तरह से आपको लिख देना होगा। अगला हमारा प्रश्न हो जाएगा, जननी तुल्य वत्सला पाठेस्मिन् कयोः संवाद है विद्यते। बहुत बढ़िया सवाल है, यानी कि जननी तुल्य वत्सला जो पाठ है इसमें किन का वार्तालाप है, किन का संवाद है, ऐसे आपसे पूछा जा रहा है। उत्तर लिखना होगा गो मातुः सुरभे इंद्रस्य च, यानी गो माता सुरभि और इंद्र का यहाँ पर संवाद होता है। तो आपको लिखना होगा गो मातु सुरभि इंद्रस्य संवाद है। अगला सवाल, सर्वधेनु नाम माता का, सभी धेनुओं की माता कौन है? उत्तर है सुरभि। ठीक है, तो सर्वधेनु नाम माता सुरभि, ऐसा लिखना होगा आपको। अगला सवाल है, सुरभि वचनम श्रुत्वा कस्य हृदयम अद्रवत। कहा कि सुरभि के वचनों को सुनकर के या सुरभि वचन सुनकर के किसका हृदय द्रवित हो गया? उत्तर हो जाएगा इंद्रस्य, यानी सुरभि के वचनों को सुनकर के इंद्र का हृदय द्रवित हो गया। उत्तर लिखना होगा इंद्रस्य। हमारा इस वीडियो का लास्ट हमारा प्रश्न है, कृषक है किम करोति स्म, यानी कृषक क्या करता था या क्या कर रहा था। तो उत्तर लिखना होगा बलि वरदाभ्याम क्षेत्र कर्षणम, यानी बैलों के माध्यम से खेत जोत रहा था, बैलों से खेत जोत रहा था। कौन? किसान। तो किसान क्या कर रहा था? बलिवर्दाभ्याम क्षेत्र कर्षणम, बैलों से खेत जोत रहा था। इस तरह से आपको उत्तर लिखना होगा। तो इस तरह से आपने देखा बच्चों, यहाँ पर हमने आपको 50 प्रश्न बताए जो कि आपकी पुस्तक से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चनों का हमने यहाँ पर चयन किया है और हमें पूरा विश्वास है कि आपके बोर्ड के पेपर में इनमें से बाहर नहीं आएगा। 80 परसेंट के आसपास आपको मिल ही जाएगा। तो आप इनको अच्छे से रट्टा लगा लेना, बार बार वीडियो को सुन लेना, आपको याद हो जाएंगे, क्योंकि सुनने से बहुत जल्दी से मैटर याद होता है। आप चेक कर सकते हो। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों को शेयर कर देना, क्योंकि आपको इस पे हम कंप्लीट मैटर बताने वाले हैं। आपके जो जो टॉपिक्स हैं उनको हम क्लियर करने वाले हैं। आपके लिए और कोई टॉपिक जो आपको कठिन लग रहा है उसको हमें कमेंट में फटाफट बता दो, जिससे कि मैं उस पर वीडियो बना दूं और आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, दिक्कत नहीं आएगी आपको, आपकी परेशानी कम हो जाए, आपकी परेशानी दूर हो जाए, यही हमारा प्रयास है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारे 50 प्रश्न आज की वीडियो के पूरे हो जाते हैं। अगले वीडियो में हमारे जो 50 प्रश्न और बचे हैं इक्यावन से लेकर 100 तक, उनका भी इंतजार करें, क्योंकि वो भी बहुत मोस्ट प्रश्न हैं। तो चलिए मित्रों, फिर आपसे मुलाकात करेंगे इक्यावन से लेकर 100 तक वाले जो प्रश्न हैं उनको व्याख्या सहित आपको समझाएंगे, अर्थ सहित समझाएंगे, और उसके बाद में फिर आपको जो जो टॉपिक्स आपके लिए कठिन रहेंगे, जो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको मैं बताऊंगा। धन्यवाद सबके लिए, अच्छे सुना, इसको देखना बार बार। धन्यवाद।